यानी कि कांग्रेस पार्टी को और इंडिया गठबंधन के पार्टियों को, जिसमें आरजेडी भी शामिल है, इंडिया गठबंधन के पार्टियों को स्पष्ट और निर्णायक जनादेश अभी मिलना तय हो गया। अभी तीन चरण और बाकी हैं, इससे अंतिम नतीजे पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि दो चरण के बाद ही ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया था कि आज के प्रधानमंत्री निवर्तमान प्रधानमंत्री, आउटगोइंग प्रधानमंत्री हैं। 19 तारीख के बाद उनकी भाषा में बदलाव आया, मोदी की गारंटी गई, 400 पार का नारा भूला गया और सिर्फ ध्रुवीकरण की रणनीति, ध्रुवीकरण की भाषा, हिंदू मुस्लिम भाषा, मंगलसूत्र की भाषा, भैंसों की भाषा, बदनाम करने वाली भाषा प्रधानमंत्री ने इस्तेमाल किया और बिल्कुल साफ हो गया था कि वो घबराए हुए हैं और बौखलाए हुए हैं। हमारा विश्वास कहां से आता है? हमारा विश्वास हमारे 5 न्याय और 25 गारंटी के कार्यक्रम से आता है। पहले भारत जोड़ो यात्रा में राहुल जी और अन्य नेता 4000 किलोमीटर चले कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक, और 63 दिन कुछ महीने पहले मणिपुर से लेकर मुंबई तक 6500 किलोमीटर का बस यात्रा राहुल जी और हमारे अध्यक्ष जी और अन्य नेता कार्यकर्ता सभी लोगों ने जनता की बात सुनी, अपनी मन की बात नहीं कही पर जनता की बात सुनी, जनता की चुन-, चिंता सुनी। और ये 5 न्याय, नारी न्याय, युवा न्याय, किसान न्याय, श्रमिक न्याय और हिस्सेदारी न्याय, इन 5 न्याय को लेकर हर एक प्रत्येक न्याय में हमने 5 गारंटियां दी हैं। और ये गारंटी कार्ड हम घर घर गारंटी कार्ड वितरण प्रोग्राम हमने किया है। करीब 8 करोड़ परिवारों तक हमने ये गारंटी कार्ड पहुंचाया है। मुख्य तौर से महालक्ष्मी गारंटी है, हर गरीब परिवार के एक महिला को हर महीना साढ़े आठ हजार करोड़, साढ़े आठ हजार रुपया, यानी कि हर साल 1 लाख रुपया उनके बैंक खाते में सीधा जाएगा।
युवाओं के लिए जो सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है, उनके लिए हमने गारंटी दी है कि पहली नौकरी पक्की, यानी कि जो कोई युवा डिप्लोमा लेता है या लेती है या डिग्री लेता है या लेती है, उनको एक साल के लिए कानूनी तौर से अप्रेंटिसशिप दिया जाएगा और उसका मुआवजा एक लाख होगा। किसानों के लिए हमने गारंटी दी है कि प्रधानमंत्री ने 16 लाख करोड़ रुपया पूंजीपतियों का कर्जा माफ किया है और किसानों का एक रुपया कर्जा भी माफ नहीं किया है। 2008 में मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे, बहत्तर हजार करोड़ रुपया कर्जा माफ हमने किया था और अभी हम गारंटी दे रहे हैं, ये वादा कर रहे हैं कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री, आउटगोइंग प्रधानमंत्री ने पूंजीपतियों का 16 लाख करोड़ रुपया कर्जा माफ किया है, ऐसे ही कांग्रेस और इंडिया पार्टियां किसानों का कर्जा माफ करेगी और एमएसपी को कानूनी जर्दा दिया जाएगा, यानी, यानी कि कानून के आधार पर वो तय किया जाएगा। श्रमिकों के लिए हमने यह गारंटी दी है कि मजदूरी दर 400 रुपया होगा। जब प्रधानमंत्री 400 पार की बात करते हैं, वो सीटों की बात करते हैं, नोटों की बात करते हैं, पर कांग्रेस पार्टी जब 400 की बात, 400 पार की बात करती है, वो मजदूरी दर। मनरेगा में मिनिमम वेज होगा 400 रुपया। अलग अलग जो आज कुछ ऐसे जगह हैं जहां मजदूरी दर 250 रुपया है, कहीं 200 रुपया है, कहीं दो सौ पचहत्तर रुपया है। हम लोग 400 वादा कर रहे हैं कि 400 रुपया मिनिमम वेज होगा, न्यूनतम मजदूरी दर होगा। और हिस्सेदारी न्याय को लेकर हमने ये गारंटी दी है कि सामाजिक, आर्थिक, जाति जनगणना कराया जाएगा और कास्ट सेंसस हम कराएंगे। ये 2011 में करवाया गया था जब मैं खुद ग्रामीण विकास मंत्री था, पर उसके नतीजे प्रकाशित नहीं हो पाए। मोदी सरकार ने उसको प्रकाशन नहीं किया। जाति की जनगणना के बारे में मैं कह रहा हूं। तो इसको हम फिर से एक बार करवाएंगे और हर 10 साल इसको करवाना जरूरी है।